गाइस बहुत बार क्या होता है कि हम कोई सोफ्टवेर इंस्टोल रहता है अपने PC या लेप्टॉप में तो वह बोलता है माला इरा मेसेज बाता है कि आपको मैक्रोशोफ्ट का नेट डोट फैमक चीए कोई 4.6 या 4.5 से उपर या मलब 210 से उपर ही आपको चीए तो अगर आप इसको डाउनलोड करना चाते हैं ओनलाइन तो आपका बहुत सारा नेट वेस्ट डेटा वेस्ट होगा और बहुत सारा टाइम भी लेगा अगर आप इसको एक सिंपली वेव में ओफलाइन इंस्टोर करना साथ है तो इस वीडियो को पूरी लास्ट तक जरूर देखें हैं है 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 मेरे नाम है नितेश जेन और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्नो वानी तो चलिए शुरू करते हैं है आज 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 आपने बह 4.5 मलब 2.0 से उपर का ही net framework download करना होगा अपने computer या PC के लिए तो आप उसको online download करना स्टार्ट कर देते हैं लेकिन वह आपका बहुत ज्यादा internet डेटा वेस्ट करता है इंस्टोर होने में और उसको बहुत टाइम भी बहुत रगता है अगर आप उसको एक विदिन टू मिन लिंक के आपको description में भी दे दूंगा वह से इसको इसको डाउनलोड कर सकते हैं आपको क्या करना है उसको डाउनलोड करना है और आपको डाउनलोड फोल्डर आपको इस तरह दिखेगी वह जो इस एक नमबर की जो फाइल इस तरह देगी आपको simply जो आप other जो software दो इस्ट इसको वेलिट कर देगी उससे आपकी कोई प्रोब्लम नहीं होगी है इस्टोर हो जाएगा तो आप यहां से उसका फाइदा ले सकते हैं मैंने देखा है मैंने एक रिमिक्स जो भी जाई टेक्नोलोजी ने लॉंच किया अपने PC के लिए Android तो उसमें भी ए 4.6 या 4.5 फ्रम कर सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें